Very good morning to love you and welcome. दोस्तों, बिहार DElEd admission 2021 को लेकर आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बहुत बड़ी जानकारी देंगे। जो अभ्यर्थी 2021 में यानी कि इस बार इंटर पास किए हैं उसको आगे क्या करना है, अगर आप DElEd करना चाहते हैं तो क्या चीज़ें आपको कर लेनी चाहिए अभी के समय में। इसके बाद हम बात करेंगे DElEd में एडमिशन आप कैसे लेंगे, फाइनल merit list क्या है, कब आएगा, फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट क्या है और कब आएगा। तो आप सभी के द्वारा इसको लेकर के भी कमेंट आते रहता है, तो वीडियो को आप सभी लास्ट तक जरूर देखिएगा। कोशिश करेंगे कम समय में ज़्यादा जानकारी आप सभी को दे दें। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं जो अभ्यर्थी 2021 में यानी कि इस बार इंटर पास किए हैं और DElEd में नामांकन लेना चाहते हैं तो आगे आप सभी को क्या करना चाहिए अभी के समय में। आप सभी को पता है जो इस बार इंटर पास किया है वो अभ्यर्थी 2021 से 23 वाले सत्र में DElEd में नामांकन नहीं ले सकते हैं। ऐसे में आपको 2022 से 24 वाले सत्र में DElEd में नामांकन लेना होगा। जब आप 2022 में DElEd में नामांकन लीजिएगा तो अभी से 22 तक में एक साल आपका बर्बाद हो जाएगा, एक सेशन आपका बर्बाद हो जाएगा। तो ऐसे में आप सभी के लिए अभी एक अच्छा मौका है। अगर आप चाहते हैं कि 22 से 24 वाले सत्र में DElEd में नामांकन ले लें तो अभी के समय में इग्नू में एडमिशन हो रहा है डिस्टेंस मोड से ग्रेजुएशन में, तो आप बीए बीएससी या बीकॉम जो है ग्रेजुएशन जो है आप इग्नू से कर लीजिए। और जब आप इग्नू में अभी एडमिशन लीजिएगा तो इक्कीस से तेईस सॉरी चौबीस वाले सेशन में आपका ग्रेजुएशन क्लियर हो जाएगा। जब आपका ग्रेजुएशन क्लियर हो जाएगा उसी समय आपका DElEd भी क्लियर हो जाएगा। दोनों डिग्री आपका एक साथ एक समय में क्लियर हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ग्रेजुएशन आपका डिस्टेंस मोड से रहेगा और रेगुलर मोड से आपका DElEd रहेगा। अभी के समय में इग्नू में एडमिशन हो रहा है, आप यूट्यूब पर सर्च कीजिए इग्नू में एडमिशन डेट या फिर इस तरह से एडमिशन कैसे लें, तो वो सारी जानकारी आप सभी जुटाकर एडमिशन आसानी से ले सकते हैं और आपको आगे भी कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद बात कर लेते हैं DElEd में नामांकन कैसे होगा। दोस्तों, इसके लिए अभी फाइनल merit list 6 अक्टूबर को जारी होगा। आप सभी को पता है बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका कैंसिल लिस्ट में नाम आया है। अगर वो अभ्यर्थी अपना नाम में सुधार करते हैं, यानी कि जो भी गलती हुआ है उसमें सुधार करते हैं, तो उसका नाम इस फाइनल लिस्ट में 6 तारीख को आ जाएगा। अगर कैंसिल लिस्ट वाले अभ्यर्थी सुधार नहीं किए होंगे तो निश्चित रूप से उनका नाम फाइनल लिस्ट में नहीं आएगा। इसीलिए final merit list provisional list के बाद जारी किया जाता है, जिसमें कि कोई भी त्रुटि नहीं होगी। जितना अभ्यर्थी का नाम आएगा उतना अभ्यर्थियों को ही ध्यान में रखकर सिलेक्शन लिस्ट तैयार किया जाएगा। आप सभी को इसके बारे में भली भांति पता है। तो 6 अक्टूबर को फाइनल लिस्ट आएगा, इसमें ज़्यादा कोई अपडेट नहीं है। तो आपको चेक कर लेना है। अगर आपका एप्लीकेशन कैंसिल वाले लिस्ट में था और सुधार किए हैं तो आपका फाइनल लिस्ट में नाम आया या नहीं। अगर आपका पहले से प्रोविजनल लिस्ट में नाम था तो आपको फाइनल लिस्ट चेक करने की ज़रूरत नहीं है। घबराना नहीं है कि मेरा नाम आया नहीं आया, चेक कर दीजिए, ऐसे वैसे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सुधार किए हैं तो आपका नाम फाइनल लिस्ट में आएगा, अगर आपका सुधार नहीं हुआ है तो आपका कैंसिल लिस्ट से भी बाहर चला जाएगा। तो जिसका पहले से सुधार था उसको तो कोई कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। इसके बाद इसी फाइनल लिस्ट के आधार पर सिलेक्शन लिस्ट तैयार किया जाएगा, जिसमें कि first selection list category wise ऊपर से स्टूडेंट को उठाया जाएगा। किस तरीके से सिलेक्शन लिस्ट तैयार होगा इसके ऊपर हम वीडियो बनाए हुए हैं, उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो ये जो है फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट जिस पर एडमिशन होगा ये 9 अक्टूबर को आएगा। 9 अक्टूबर को आएगा, 10 को भी आएगा, 11 को भी आएगा। बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जो दो दिन बाद भी मतलब कि जारी करता है। को इंतज़ार करना है 9 अक्टूबर का, न कि 6 अक्टूबर का। फिर भी बहुत सारे अभ्यर्थी इंतज़ार में रहते हैं कि एक बार चेक कर लेते, कोई दिक्कत नहीं है, चेक कर सकते हैं, लेकिन आपको 9 अक्टूबर का इंतज़ार करना है। इसके बाद जब 9 अक्टूबर को फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आता है तो उसमें सभी अभ्यर्थी का नाम आएगा जिनका सिलेक्शन हो जाएगा DElEd में नामांकन के लिए। फिर उनको डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लेना है। उसके बाद नोटिस आएगा कि नोटिस में मेंशन रहेगा क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आप सभी को लगेगा, कब से कब तक काउंसलिंग होगा और कब से कब तक एडमिशन होगा। तो जब फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आने के बाद जब नोटिस जारी किया जाएगा तो उस नोटिस में आप सभी पढ़ेंगे आपका काउंसलिंग किस डेट को है, आपका एडमिशन किस डेट को है। बिल्कुल सिंपल सी जानकारी है। इसके बाद जो है अगर आगे सीट बचती है तो सेकेंड सिलेक्शन लिस्ट भी आएगा। बहुत सारे जगह का सिलेक्शन लिस्ट सेकेंड वाला नहीं आता है, जो भी सीट बचता है उस पर धांधली तरीके से एडमिशन प्रक्रिया ले ली जाती है। तो ऐसे में आपको नज़र गड़ाए रखना है कि फर्स्ट सिलेक्शन की लिस्ट के बाद कितने अभ्यर्थी का सिलेक्शन हुआ, कितने अभ्यर्थी का सिलेक्शन नहीं हुआ, कितना सीट खाली है। जब तक आप उस पर दबदबा बनाकर नहीं रहेंगे तब तक जो है उस पर धांधली तरीके से एडमिशन ले लिया जाएगा। ये दो बड़ी अपडेट थी। सबसे पहले तो इग्नू में अभी एडमिशन चल रहा है, जो 2021 में इंटर पास किए हैं, अभी आप इग्नू में एडमिशन ले लीजिए और अगले साल आप DElEd में नामांकन ले लीजिएगा। इसके बाद 6 अक्टूबर को फाइनल लिस्ट आएगी, 9 अक्टूबर को फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आएगी। आप सभी को 9 अक्टूबर का इंतजार करना है। हम आप सभी को समय समय पर अपडेट करते रहेंगे। और आजकल बहुत कम वीडियो बनाते हैं क्योंकि इधर उधर बहुत सारा बात है, इलेक्शन चल रहा है, इसलिए थोड़ा बहुत व्यस्त है। तो आप सभी सपोर्ट बनाए रखिए। कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, उसको हम ज़रूर पढ़ते हैं, उस पर हम आगे भी वीडियो लाएंगे। धन्यवाद आप सभी का।